हाँ जी, तो आप लोगों का कोर्स कैसा चल रहा है भाई? और java 8 के अंदर Lambda Expression और Stream API पढ़ने के लिए ये जो प्लेलिस्ट है फॉलो कर रहे हैं कि नहीं? अगर नहीं फॉलो कर रहे हैं तो भाई ज़रूर स्टार्टिंग से फॉलो करिए और फिर आप इस वीडियो को देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम मेजरली बात करने वाले हैं map और flatMap के बारे में, कि ये flatMap क्या होता है और कुछ और भी चीज़ों के बारे में डिस्कशन कर लेंगे, बट आप स्टार्टिंग से ज़रूर देखिएगा वीडियो। देखिए, लास्ट टाइम पे हम लोगों ने एक एम्प्लॉय class का Object लिया था और उस Object पे अलग-अलग तरह के ऑपरेशंस किए थे, जैसे आईडी, नेम, सैलरी, एड्रेस, ये सब लिया था हमने। और यहाँ पे हम लोगों ने अलग-अलग तरह के ऑपरेशंस किए थे, like map, like filter, like reduce, max, min, count, sorted, right. इस तरह से अलग-अलग तरह के फंक्शनलिटी हमने परफॉर्म किया था। अब मैं अगर मान लीजिए एक छोटी सी रिक्वायरमेंट आपको देता हूँ, फिर मैं flatMap के बारे में बताऊंगा, ठीक है। छोटी सी रिक्वायरमेंट बस इतनी है कि मुझे क्या करना है ना, जो मेरे यहाँ पे जो लिस्ट बना हुआ है, इस लिस्ट में से डेटा तो फेच करना है, बट कुछ आइटम को स्किप करना है। कैसे करो? मुझे सारा डेटा नहीं फेच करना है, इसमें लिमिट लगा के डेटा फेच करना है कि मुझे दो डेटा चाहिए, तीन डेटा चाहिए। चाहे आप वो कोई you know filter या रिड्यूस के बाद ही की बात कर लो, कहीं से बात कर लो या डायरेक्ट की बात कर लो, हुँ? मुझे इस तरह सा ऑपरेशन करना है तो कैसे करोगे आप? बात समझ में आ रहा है मेरा question? क्वेश्चन ये है कि मेरे पास जो लिस्ट है, लिस्ट से डेटा को निकालिए और लेकिन उस डेटा में से या फिल्टर करिए, जैसा मर्जी वैसा करिए, मुझे कुछ आइटम को स्किप कराना है, है ना, और साथ ही साथ लिमिट लगानी है, तो कैसे करोगे? तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे मैं आपको बताता हूँ। फिर मैं आपको फिल्टर की आगे कहानी, रिड्यूस map की आगे कहानी बताता हूँ। आप अपने Stream आप अपनी एम्प्लॉय Object पे Stream चला दीजिए, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको ऊपर लेके चला जाता हूँ। आपने अपने एम्प्लॉय Object के ऊपर Stream चला दिया। Stream चलाने के बाद मर्जी आपकी, सॉर्ट करना है, फिल्टर करना है, नहीं करना है, वो बात की बात है। अगर आपको फिल्टर करके you know filter कर फिल्टर करके उसके ऊपर से वो लिमिट लगानी है तो फिल्टर करके करिए, क्योंकि फिल्टर करने के बाद डॉट करके देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा लिमिट, ठीक है ना, जिसमें आप मैक्सिमम साइज बता सकते हो। तो मैं कोई फिल्टरिंग नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्टली लिमिट लगा रहा हूँ। तो आप ऐसे लिमिट लगा सकते हो, ठीक है, कि भाई मुझे ना इस जितने भी Stream से डेटा निकल के आ रहा है तो मुझे इसमें से चार ही डेटा का फेच करके लाना है, चार डेटा को फेच करके लाना है। और उसके बाद यहाँ पे लगाइए डॉट, यहाँ पे लगा दीजिए कलेक्ट, और कलेक्ट के अंदर पास कर दीजिए जी कलेक्टर्स।
कलेक्टर्स डॉट टू लिस्ट, ठीक है। तो आपके पास वो लिमिटेड डेटा यहाँ पे रिटर्न हो गया जाएगा, है ना। प्रिंट कर लीजिए इस डेटा को, system dot out dot println के अंदर यहाँ पे कलेक्ट करके जो बना हुआ है इसको प्रिंट कर लीजिए। तो आप देखिए आपके पास सारा डेटा नहीं आएगा, आपके पास टोटल आठ डेटा था ना, एट एलिमेंट्स थे ना, एट एलिमेंट्स थे, लेकिन आपने अभी उसमें से चार एलिमेंट को फेच कर लिया। देखिए आईडी वन है, आईडी टू है, आईडी थ्री है और आईडी फोर है। देखिए फोर के बाद आपके पास कोई आइटम नहीं है। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, एक लिमिट लगा के लिमिटेड अमाउंट में जो आपको डेटा चाहिए वो ले आइए। और फिर भी अगर आपको इच्छा हो, है ना, लिमिट की लिमिट, चलो एक चीज है, आपने कहा कि ठीक है लिमिट हम बाद में लगाएंगे, मैं इसके अंदर से जितने भी डेटा है उसमें से तीन ही डेटा चाहिए या बाकी सारे डेटा को स्किप ही करना चाहता हूं, मैं चाहता ही कि नहीं हूं मेरे पास डेटा हो, तो लिमिट के जगह पे आप स्किप लगा दीजिए, स्किप लगा दीजिए, S K I P, right, S K I. देखिए आप स्किप में भी क्या कर return the stream consisting of the remaining element of this stream, मतलब वो जो बचा हुआ एलिमेंट है वो आपको दे देगा। जैसे मैंने क्या करा, स्टार्टिंग के लेट से मैंने दो, दो एलिमेंट को स्किप कर दिया, मतलब दो डेटा जो है, यानी कि ये वन और ये टू, क्योंकि एलिमेंट असेंडिंग ऑर्डर में, सॉरी इंक्रीजिंग ऑर्डर में ऐड होते हैं, इंक्रीजिंग बोलो या ये बोलो इंसर्शन ऑर्डर में इंसर्ट होते हैं, तो पहले वही दो रहेंगे ना, तो दोनों को मैंने स्किप कर दिया भाई। अब देखिए स्किप करके ही मेरे पास डेटा आया है। अब देखिए दो को स्किप करने के बाद तीसरा ही तो शुरू होता है, तो तीसरे से डेटा आ गया हमारा। तो स्किप का मतलब अलग होता है, लिमिट का मतलब अलग होता है, आप समझिएगा बात को। तो आपने कहा स्किप और लिमिट दोनों लगा सकते हैं क्या? ऐसा भी हो सकता है भाई। तो देखिए आपने इनिशियली दो को स्किप कर दिया और बचा छह, और उसमें से आपने लिमिट लगा दिया कि नहीं भाई उसमें से मुझे, अ, उसमें से भी मुझे दो ही डेटा को दिखाओ या तीन डेटा को ही दिखाओ, ठीक है। तो शुरू के दो एलिमेंट को स्किप करने के बाद बाकी छह बचते हैं, लेकिन छह में से तीन को ही डेटा को लिमिट लगा के हमें दिखाएगा। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं भाई, इस तरह से हम स्किप भी कर सकते हैं, लिमिट भी लगा सकते हैं। देखिए आ रहा है, कौन कौन सा डेटा आ रहा है भाई? तीन आ रहा है, चार आ रहा है, पाँच आ रहा है, राइट। तो तीन ही एलिमेंट तो आना था, तीन ही डेटा आना था ना, लिमिट हमने थ्री लगाया है। तो आप स्किप भी यूज कर लीजिए, आप लिमिट भी यूज कर लीजिए। देखिए ये जो सब मेथड्स होते हैं ये प्रॉपर बिल्डर पैटर्न पे काम करते हैं, जहाँ पे आपको ऐसा समझ लीजिए कि मतलब यहाँ मैटर नहीं करता है कि पहले स्किप लिखोगे, पहले लिमिट लिखोगे, पहले क्या लिखोगे क्या नहीं लिखोगे, पहले फिल्टर लिखोगे कि पहले रिड्यूस लिखोगे। जो हमारे इंटरमीडिएट ऑपरेशन होते हैं ना, वो बीच में कैसे भी मैप कराए जा सकते हैं, ठीक है। आप ऐसे डॉट लगा के आप और भी फंक्शन चला सकते हैं, मैचेस वैचेस डिस्टिंक्ट विस्टिंक्ट फाइंड एनी find map, ठीक है। देखिए flatMap वगैरह है, तो इसकी भी कहानी आपको मैं समझाता हूँ। तो स्किप भी कर सकते हो, सॉर्टेड बता ही दिया आपको। बाकी और जो है आप एलिमेंट को ट्राई करिएगा, और भी कुछ मेथड आपको ऐसा लगता है कि ज़रूरत है तो मैं आपको बता दूंगा। ऑलमोस्ट तो मैंने यहाँ पे देखिए सारे ही तरीके से maximum minimum you know collect, ये सारा ऑपरेशन मैंने यहाँ पे ट्राई कर दिया, सम फंक्शनलिटी ट्राई कर दिया, है ना। लास्ट टाइम पे ये भी किया था। अच्छा, इसको एक और तरीके से मैं ज़रा ट्राई करने की कोशिश करता हूँ। अब जैसे मान लीजिए कि मुझे सम निकालना है, है ना, तो मैं यहाँ पे रिड्यूस वाला ऑपरेशन ना चला के अगर मान लीजिए मुझे सारे सैलरी का सम ही निकालना है तो मैं सैलरी प्लस और सैलरी डॉट गेट सैलरी कर दूं, तो क्या ऐसा भी तो आ सकता है। और डॉट करके आपको क्या करना है, फॉर ईच लगा दीजिए, ठीक है ना। तो आपको काउंट करके मतलब जो भी सैलरी निकाल के और सीधे हम उसे प्रिंट भी करा लेंगे, ठीक है। तो इसको हमें कहीं होल्ड होल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, तो और यहाँ पे भी प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है भैया। तो ऐसे कर लेते हैं। क्या ऐसा भी काम करना चाहिए हमारा, जो हम सैलरी का काउंट कल निकालने की कोशिश कर रहे थे, निकाले ही थे, मतलब रिड्यूस के थ्रू लगाए थे। तो ओके, अगली वाली सैलरी में हमारे पास टोटल काउंट नहीं कर रहा है ये, है ना, एक डेटा को अगले डेटा में उठा के काउंट करता चला जा रहा है, ऐड करता चला जा रहा है, ठीक है ना। जैसे ये 400 पहले वो ई वन ई टू को ऐड किया, फिर ई टू ई थ्री को ऐड किया, ई थ्री ई फोर को ऐड किया, इस तरह से किया, राइट। वो अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। चलिए, तो ये सब तो हो गया भाई, आपको समझ में आ गया स्किप क्या है, आपको समझ में आ गया लिमिट क्या है। देखिए और भी फंक्शन हो सकते हैं यार, आप एक्सप्लोर करिए, मुझे बताइए। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ द मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, भाई इंपॉर्टेंट तो सब कुछ होता है, बट Stream ही टॉपिक अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। बट जो मैप और flatMap है, इसका इंटरव्यू भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि व्हाट इज द डिफरेंस, क्या है भाई difference map versus flat map में।
तो देखिए map और flatMap को समझाने के लिए मैं क्या करता हूँ ना, मैं क्या करता हूँ, इसी पैकेज को ही कॉपी करके दोबारा यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, दोबारा ही ये इसी को ले लेता हूँ मैं यहाँ, ठीक है। और थोड़ा सा मुझे नया सेट ऑफ डेटा चाहिएगा इसके लिए, ठीक है, थोड़ा नया सेट ऑफ डेटा चाहिए तभी जो है मैं इस कंसेप्ट को समझा पाऊंगा। आपने कहा नया सेट ऑफ डेटा का क्या मतलब होता है। जैसे मैंने यहाँ पे एम्प्लॉय लिया है, आईडी लिया है, नेम लिया है, सैलरी लिया है, एड्रेस लिया है, नहीं एड्रेस नहीं लिया, सैलरी लिया है, सिटी लिया है, ठीक है ना। स्पेशली सिटी नहीं लेना है हमें, है ना, हमें पूरा एड्रेस ही लेना है। Instead of the city let me take the whole address, address रखना है हमें, ठीक है, क्योंकि एड्रेस कई चीज़ों से मिलके बनता है। और बल्कि स्ट्रिंग टाइप का एड्रेस नहीं, लिस्ट ऑफ एड्रेस रखना है मुझे, लिस्ट ऑफ एड्रेस रखना है। ऐसा हो सकता है क्या, लिस्ट ऑफ एड्रेस? तो ये किस टाइप का रखोगे, एड्रेस अलग से class बनाओगे क्या? स्ट्रिंग ले लेते हैं, चलिए कोई दिक्कत नहीं है। हम्म, A double D R E double S, right. List of city भी हो सकता था, लिस्ट ऑफ एड्रेस भी हो सकता था, ठीक है, वो आपकी इच्छा है, जो आपको जिस तरह से आपको डेटा रखना है, मैप, map करना है, मैनेज करना है, वो आप कर सकते थे। तो ये हमारे पास डेटा है भाई। इस डेटा में, इस डेटा की कहानी क्या है भाई? तो इस डेटा की कहानी कुछ इस प्रकार है कि हमारे पास आईडी है, नेम है, एड्रेस है। तो एड्रेस को भाई ऐसे ही रख लीजिए जैसे यहाँ पे एड्रेस बनाया गया है, लिस्ट ऑफ एड्रेस है, राइट, लिस्ट है। तो यहाँ पे दिस डॉट एड्रेस करना पड़ेगा आपको भाई, this dot address is equal to address करना पड़ेगा। अब मान लीजिए इस तरह का कोई सिचुएशन बनता है ना, इस तरह का कोई सिचुएशन तो बन सकता है कि नहीं बन सकता है? हुँ? कोई ऐसा सिचुएशन बन सकता है कि जहाँ पे, जहाँ पे आपको एक एम्प्लॉय की एड्रेस की भी डिटेल दिखानी है, लेकिन एड्रेस में आपको ये पता करना है कि हमारे कौन-कौन से एम्प्लॉयज़ किस-किस एड्रेस से आ रहे हैं। एड्रेस मल्टीपल भी हो सकता है, बहुत सारे हो सकता है, एक एम्प्लॉय के बहुत सारे एड्रेसेस हो सकते हैं। अब अब आपकी एम्प्लॉयर को, आपकी कंपनी को ये जानना है, ये जानना है कि भाई अभी एम्प्लॉय कहाँ पे है, कौन से एड्रेस पे है, तो ताकि वो हमारे ऑफिस बुलाया जा सकता है कि नहीं, या अभी भी वर्क फ्रॉम होम चलता रहेगा, वो मजे लेता रहेगा घर पे, है? <laughs> तो हमें बुलाना है या नहीं बुलाना है, तो उसकी लिस्ट ऑफ एड्रेसेस को मेंटेन करना है, हमें देखना है कि उसके एड्रेस क्या है, उनकी मैपिंग करनी है, उनको दिखाना है, इस तरह से चीज़।
मतलब आप ये कह रहे हो कि आपके पास एक एम्प्लॉय Object है और Object के अंदर क्या है, आईडी नेम सैलरी है, और उसके अंदर फिर से एक you know अभी मैं इसका लिस्ट Object बनाऊंगा। एम्प्लॉय का लिस्ट Object कैसे बनेगा भाई? एम्प्लॉय के लिए जो लिस्ट Object पूरा हमारा बनेगा, जो किसी कुछ इस तरह से बनेगा, ठीक है। यहाँ से नीचे से सारा चीज हटा देते हैं, ठीक है। अ, या तो कोई अगर चीज़ आपको अगर इच्छा है तो रख भी सकते हैं, वो आपकी इच्छा है। कोई फिल्टर ऑपरेशन, कोई map ऑपरेशन जो भी आपको करना है, अगर इसमें से कोई map ऑपरेशन या फिल्टर ऑपरेशन आपको पता करना है तो आप पता कर सकते हो, आप कुछ रख सकते हो, आपकी इच्छा है। यहाँ से कुछ चीज़ें मैंने हटा दिया, ये लिस्ट हम निकाल रहे हैं, ये हम रहने देते हैं बस, दैट्स इट, ठीक है। और यहाँ से क्या करते हैं, अब देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम आने लगा, क्योंकि एम्प्लॉय के कंस्ट्रक्टर में पहले सिटी जाता था सीधे, अब क्या जाएगा, लिस्ट ऑफ सिटीज, मतलब डेटा के अंदर फर्दर डेटा है, समझ रहे हो। तो देखो अगर, अगर मैं आपको एकदम बिल्कुल लेमैन के रूप में बताऊं यार, flatMap और map में क्या अंतर होता है, देखिए बात समझिएगा, बात को समझिएगा, बहुत सिंपल सी बात है। Stream के ऊपर जैसे map चलाते हो ना आप, ये तो चलाते हो Stream के ऊपर map, ऐसे ही भाई आप Stream के ऊपर डॉट लगा के flatMap भी चला सकते हो। क्या चला सकते हो? flatMap। Stream, पहले Stream लगाइए, है ना, Stream लगाइए, Stream से आपको क्या मिल जाएगा, जो ओरिजिनल डेटा था उसकी एक कॉपी बन जाएगी, म्यूटेबल कॉपी, और उस पर flatMap चलाइए। लेकिन क्वेश्चन है कि क्यों चलाएंगे? तो flatMap functional parameter लेता है, फंक्शन लेता है, और फंक्शन में भी देख रहे हो एक्सटेंड करके Stream पता नहीं क्या और इसके अंदर parameter लेता है, और map के अंदर इसके अंदर भी फंक्शन लेता है। तो दोनों ही एक ही तरह से लग रहे हैं ना, लेकिन ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। देखिए जो map होता है, अगर map के पास एक कोई लिस्ट ऑफ डेटा है, लिस्ट ऑफ एलिमेंट्स है, लिस्ट ऑफ एम्प्लॉइज हैं, उनको वो हैंडल कर लेता है नॉर्मल map, ठीक है ना। लेकिन जब एम्प्लॉय के अंदर की जो डेटा के अंदर फर्दर जो डेटा होता है, यानी कि अब एक एम्प्लॉय के डेटा में क्या है, आईडी है, नेम है, सिटी था पहले नॉर्मल डेटा, अब इस बार मैंने इसकी लिस्ट टाइप का डेटा ले लिया, मतलब एक लिस्ट के अंदर जो डेटा है उसमें फर्दर एक लिस्ट है, लिस्ट के अंदर लिस्ट है, एरे के अंदर एरे है, एरे एरे ऑफ एरेज है, ऐसे समझ लीजिए। डबल एरे ऑफ एरेज क्या होता है, डबल डायमेंशनल एरे होता है, राइट, क्योंकि डबल डायमेंशनल एरे की डेफिनेशन ही होती है एरे ऑफ एरेज, बहुत सारे एरेज का एक सिंगल you know array, और या बहुत सारे लिस्ट को मिला के एक सिंगल लिस्ट, है ना। तो यानी इसको हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्स डेटा।
मतलब डेटा के अंदर हमारे पास एक लिस्ट Object था, उस लिस्ट का Object के अंदर फर्दर लिस्ट Object है। देखो बात ऐसी हो रही है ना, जैसे देखो ये हमारे पास एम्प्लॉय Object था जिसको हमने लिस्ट में ऐड किया था, लेकिन इसमें एड्रेस एक ऐसी चीज आ रही है जिसमें फर्दर लिस्ट है। तो जब लिस्ट के अंदर लिस्ट है, यानी कि एरे के अंदर एरे है, है ना, तो उसको बोलते हैं कॉम्प्लेक्स डेटा। तो वही उसी कॉम्प्लेक्स डेटा को ही map करने के लिए होता है flatMap, क्योंकि जो Stream होता है ये नॉर्मल डेटा को map कर लेता है, समझे? ये बात है, बड़ा इंटरेस्टिंग बात है भाई, बहुत मजेदार बात है। ओके चलिए भाई, चलिए चलिए। तो अब बात ये आती है कि यहाँ पे ये जो नोएडा लिखा हुआ है ना भाई, यहाँ पे ऐसे नोएडा के जगह पे हमें इनकी एक लिस्ट बनानी पड़ेगी। हमें ये नोएडा जे की जी के पी इसका हमें एक लिस्ट बनाना पड़ेगा। तो हम जैसे यहाँ पे प्राइवेट लिस्ट ऑफ एम्प्लॉयज़ हमने बना रखा है, तो हमें private list of not employee, हमें लिस्ट बनाना है किसका, एड्रेस का। तो कि स्ट्रिंग टाइप का हमने ले लिया और यहाँ पे ले लिया हमने क्या, address, address list, add list या A double D address list. और इस एड्रेस लिस्ट का, एड्रेस लिस्ट का अलग से हम Object बनाएंगे भाई। Address list is equals to, आप क्या करना चाहते हो, लिस्ट डॉट ऑफ के अंदर डेटा ऐड करना चाहते हो तो कर दीजिए भाई। आप यहाँ लिखिए लिस्ट डॉट ऑफ और उस ऑफ के अंदर जितने आपके list of you know elements हैं, लिस्ट ऑफ डेटा हैं, वो आप ऐड कर लीजिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बात आ रही है कि कैसे अलग-अलग ऐड करें कि, तो मुझे यही लिस्ट ऑफ डेटा को उठा के सारे ही है ना आपके एम्प्लॉय के अंदर उठा के पास करना पड़ जाएगा। हम्म, मैं चाह रहा हूँ कि जैसे ये राम नाम का एम्प्लॉय है तो उसकी जो एड्रेस है, मतलब एक तो तरीका यही है कि हम क्या करेंगे, यही जो एड्रेस है, ये देखो यहाँ पे जो एड्रेस है नोएडा, फिर एड्रेस है ये ग्रेटर नोएडा, ठीक है, ऐसे ऐसे ही ये एड्रेस है हमारा जी के पी, ये सारा ही address list of you know, ये तो list of list of address तो बन ही गया, और ये एड्रेस की जो लिस्ट है वो यहाँ पे ऐसे पास कर देंगे, देखो एरर सॉल्व हो गया। तो उस डेटा के अंदर क्या हो गया, फर्दर डेटा हो गया। तो बात होपफुली आपको बात समझ में आ रहा होगा कि हम अब जब हम कभी भी हमारे पास एक डेटा के अंदर फर्दर डेटा हो या map के अंदर फर्दर map हो, map के अंदर map ना बोलो, एरे के अंदर फर्दर एरे हो, तो एरे के अंदर फर्दर एरे हो तो उस केस में क्या कर सकते हो भाई, एरे के अंदर एरे रखने के लिए आप क्या करो, आप यूज करो भाई आ, आप यूज करोगे क्या, व्हाट इज flatMap. लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि एड्रेस की जो लिस्ट है, अगर मैं यही सबके अंदर पास कर दूंगा तो ये सबके लिए एड्रेस हो जाएगा। और मैं चाहता हूँ कि मेरे पास अलग-अलग एड्रेस बना हो, एक कुछ एड्रेस ऐसे हों जिनको ये यूज़ कर रहा हो, कुछ एड्रेस ऐसे वो हों जो इनको ये यूज़ कर रहा हो, कुछ एड्रेस ऐसे हों जिसको ये यूज़ कर रहा हो, और सबका अलग-अलग एड्रेस हो। हो सकता है मतलब, या सारे ही केस में आप अलग-अलग एड्रेस देना चाहते हो, तो मतलब ऐसा डेटा किसी भी टाइप का हो सकता है। देखिए यहाँ मैटर नहीं करता है कि किस टाइप का डेटा होगा, है ना। कुछ सेम भी हो सकता है, कुछ अलग-अलग भी हो सकता है, वो आपकी इच्छा है, ठीक। तो अगर मान लीजिए कि मैं ऐसे ही दे देता हूँ तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, है ना। तो ऐसे ही रख लेते हैं, बस्ती लखनऊ, ठीक है। अच्छा, अब और ये दे दिया हमने जिगोंडा, सारा ही डेटा दे देते हैं, सारा ही डेटा दे देते हैं जितना सिटी हमने सारे सबके लिए लिख, लिखा हुआ था। अब इनकी हमने एक फर्दर लिस्ट बना दी और उस लिस्ट में से कौन सा लिस्ट इसके पास जाने वाला है, we don't know. Beta one, alpha and beta and gamma, ठीक है, डेल्टा, चाई फाई। आप कह रहे हो कि ये सब क्या बोल रहा हूँ मैं, अरे भाई ये सब शहर के नाम है, अगर आपको नहीं पता है तो आप कभी ग्रेटर नोएडा में आइए तो आपको पता चलेगा यहाँ पे ऐसे ही नाम होते हैं, alpha beta gamma delta chi phi. <laughs> ठीक है, तो ये देखिए हमने यहाँ पे, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे हमने क्या कर दिया, तो ये देखिए ये हमने एड्रेस लिस्ट बना के डाल दिया पूरा का पूरा, ठीक है। और आपने क्या निकाला भाई, फर्दर इस पे मैप ऑपरेशन करते हैं। चलो पहले मैप ऑपरेशन करते हैं। तो मैप ऑपरेशन करोगे कैसे भाई, आप लिखाओगे employee dot stream dot map dot get name, ना ना, अब मैप से सारे एम्प्लॉय का नाम निकालोगे, नेम ही निकालोगे या कुछ और भी डेटा चाहिए, है ना। तो आप डिसाइड करिए कि आपको क्या चाहिए। मुझे तो एड्रेस चाहिए, मैं एड्रेस पे फोकस करना चाहता हूँ। तो एड्रेस को ही मैं कलेक्ट करके यहाँ पे सारे ही एड्रेसेस जो है, ठीक है, जितने भी एड्रेस आ रहे हैं उन सारे एड्रेस को यहाँ से निकाल के और लिस्ट ऑफ Address address ADR address जो भी वेरिएबल है उस पर बना के यहाँ पे मैंने प्रिंट करा दिया। क्या कह रहा है भाई? कह रहा है कि भैया इसको ऐसे चेंज करो, ये दो बार ऐसे दो ब्रैकेट लगाओ। ये दो ब्रैकेट जब ये हमें बता रहा है कि भैया इसको लिस्ट ऑफ लिस्ट डेटा है, है ना, कई डेटा है इसके अंदर, एक डेटा नहीं है। आप सोच रहे हो कि केवल एड्रेस है, वो एड्रेस एड्रेस नहीं है, एड्रेस जो है एड्रेस के अंदर फर्दर एक लिस्ट है, तो एड्रेस तो ये है ही, और एड्रेस की जो लिस्ट है वो ये है ऊपर, इसलिए आप इसे दो बार लिखो। हमने लिख दिया भाई, और लिखने के बाद इसको कर दिया कंपाइल, ठीक है। तो आप क्या देख पा रहे हो भाई, ये तो नोएडा, ग्रेटर नोएडा, बस्ती, अरे भाई ये तो सबके लिए, सबके सबके लिए सेम एड्रेस दे रहा है, सबके लिए सेम एड्रेस दे रहा है, देख रहे हो, सबके लिए एड्रेसेस दे रहा है वो, क्योंकि उन्हें सबके लिए वही वैल्यू डाल दी है ना। अगर मैं इस तरह से काम कर रहा हूँ तो सबके लिए तो वैल्यू चली जाएगी। सोचिए जरा थोड़ी देर के लिए, ये तो काम होना ही था। हाँ, अगर आप आईडी निकालते तो आईडी निकल के आ जाता, नेम निकालते तो नेम निकल के आ जाता, है ना। लेकिन जब आप सिटीज निकाल रहे हो तो सबके लिए सिटी आएगा भाई, और बिल्कुल परफेक्ट आएगा, वो तो आना ही चाहिए था। अगर आप सिटीज़ के जगह पे कुछ और प्रिंट करते, लेट सपोज कि आपको नेम ही चाहिए था लेट से, तो नेम में तो कोई दिक्कत ही नहीं थी भाई, तो नेम तो सबका अलग से आसानी से प्रिंट करके दिखा देता, और यहाँ पे आपको मल्टीपल लिस्ट लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, लिस्ट ऑफ लिस्ट, यहाँ पे बस नेम है और नेम में ये आपका नेम बड़ा आसानी से ही प्रिंट कर देगा, इसमें ऐसा कोई दिक्कत है, है नहीं भाई, ठीक है। तो आपका सारा ही नेम आ जाएगा, देखिए बहुत आसानी से आ जाएगा, है ना, आ गया, देखिए राम कुमार, श्याम कुमार, प्रवीण त्रिपाठी, ठीक है, बहुत अच्छा भाई, बहुत अच्छा, वेरी नाइस। तो सर वेरी नाइस नहीं है, बात यह है कि सर मुझे ना, मुझे, मुझे जो एड्रेस आ रहा था उस एड्रेस के अंदर के फर्दर डेटा को निकालना है, ठीक है, कौन कौन सा एड्रेस किसके किससे बिलोंग कर रहा है, उसके अंदर कुछ further you know operation perform करना है। तो आप क्या करिए, यहाँ पे जो Stream चल रहा है, Stream के ऊपर map चल रहा है ना, तो यहाँ पे अच्छा map क्या रिटर्न करता है, map रिटर्न करता है, map क्या रिटर्न करता है भाई, map का रिटर्न टाइप क्या है, तो map का रिटर्न टाइप Stream ही है, map का रिटर्न टाइप Stream है, ये फर्दर Stream ही रिटर्न करता है भाई। तो flatMap भी Stream लेता होगा, बट लिस्ट ऑफ Stream तो नहीं रिटर्न कर रहा है। तो flatMap, ठीक है, यहाँ पे आप flatMap चला दीजिए, तो रिटर्न Stream, ये भी Stream रिटर्न करेगा, but containing consisting of the result of replacing each element, ठीक है भाई। तो आप ऐसे चला सकते हो flatMap, जैसे देखिए यहाँ पे, चलिए भाई flatMap हमने चला दिया। तो flatMap चलाने के बाद इसके अंदर क्या जाएगा भाई, इसके अंदर क्या पास होगा, ये तो काम नहीं कर रहा है, तो कंट्रोल स्पेस करिए। अब flatMap के अंदर हम्म, आप यहाँ फर्दर यहाँ पे जो Object आएगा वो कौन सा Object है भाई? डॉट लगाइए तो यार यहाँ पे एड्रेस तो आ ही रहा है, आ गया भाई, क्या दिक्कत है? हाँ ठीक है, flatMap के अंदर जो एड्रेस Object आ रहा है वो यहाँ पे होल्ड नहीं हो पा रहा है ना, यहाँ पे इस तरह से होल्ड नहीं हो पा रहा है, ये समस्या है ये, ठीक। तो इसको मैं क्या कर देता हूँ, कंट्रोल वन, सॉरी यहाँ पे कंट्रोल वन करके, यहाँ पे क्लिक क्यों हो रहा है भाई, सॉरी, कंट्रोल वन प्रेस करके, ये बार बार यहीं पे सजेस्ट कर रहा है क्योंकि यहाँ पे अभी एरर है। यहाँ पे आ रहा है कि टाइप मिसमैच हो रहा है भाई, टाइप मिसमैच हो रहा है, कहीं ना कहीं दिक्कत आ रहा है। क्या दिक्कत आ रहा है? कह रहा है कि जो लिस्ट स्ट्रिंग है वो Stream Object है भाई, तो कैसे ऑपरेशन होगा भाई? हुँ? मैं बताता हूँ कैसे ऑपरेशन होगा। क्योंकि जब आपके पास यहाँ एड्रेस आया ना, जो लिस्ट ऑफ एड्रेसेस आई, उस एड्रेस के ऊपर से आपको फर्दर यहाँ पे, जो कि map में आप नहीं कर रहे थे, यहाँ पे आपको डॉट Stream लिखना पड़ेगा, राइट? क्योंकि उस map के अंदर जो Stream है उस Stream से फर्दर आप डेटा निकाल रहे हो, राइट? तो यहाँ पे क्या निकल के आ जाएगा, उस Stream से अंदर से Stream, मतलब एड्रेस के अंदर से। अब भाई देखो बात क्या हो रही थी, वही तो बात हो रही थी ना कि कलेक्शन के अंदर कलेक्शन, लिस्ट के अंदर लिस्ट, एरे के अंदर से एरे, ये तो सिनेरियो है। तो अगर एरे के अंदर से एरे होगा तो एड्रेस तो हमारे पास आ ही गया। एड्रेस के ऊपर से जब Stream चलाओगे तब तो फिर से डेटा निकल के आएगा। अब उस डेटा को आप फिल्टर करो, कुछ और करो, जो मर्जी वो करो, है ना, जो आपकी इच्छा है वो कर दीजिए। यहाँ पे अभी आप क्या करिए, असाइन कर लीजिए, कलेक्ट करके जो है लिखा आ रहा है, तो हमें फिर से उसके ऊपर Stream चलाना होता है। कहने का मतलब ये है कि map में ऐसा नहीं देखते हो, map में अगर ऐसे डॉट करके Stream लिखोगे, है ना, map करके ऐसे आप इसमें डॉट Stream लिखोगे तो ये वर्क कर रहा है, नहीं कर रहा है, क्योंकि उसके पास फर्दर डेटा नहीं है और इस डेटा के पास फर्दर डेटा है, क्योंकि इसमें एड्रेस की लिस्ट बनी हुई है, तो उसके ऊपर आप फर्दर Stream चला सकते हो और उस Stream के ऊपर से आप डेटा निकाल सकते हो। देखें, चलिए भाई, अब क्या आ गया, डेटा तो अभी भी वही आ रहा है, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये ये ये, क्योंकि हमने कुछ ऑपरेशन नहीं करा ना भाई, डेटा तो आएगा ही आएगा, उसमें कोई ऐसा दिक्कत है नहीं, क्योंकि हमने कोई ऑपरेशन नहीं करा उसके ऊपर। आप फिल्टरिंग लगा दो ना, आप ये कर दो कि भैया जिसकी स्टेट या जिसकी सिटी ऐसी हो तो उसी का ही डेटा दिखो। जैसे Stream के ऊपर फिर से आपने क्या कर दिया, आपने निकाल लिया डिस्टिंक्ट, मुझे यूनिक वाले चाहिए या ड्रॉप चाहिए या फिल्टर कर दो आप। आपने कह दिया कि भाई जो डेटा हमारे पास आ रहा है उस डेटा के अंदर आपको क्या करना है, जिसकी सिटी स्टार्ट होती है, जिसकी सिटी स्टार्ट होती है लेट सपोज, या कंटेन होती है, कंटेन्स विथ बुलियन में ही देना है, कहने का मतलब है, ठीक है ना। स्टार्ट विथ चला दीजिए, एंड विथ चला दीजिए, जो आपको अच्छा लग रहा है। तो जो स्टार्ट विथ हो रही है ए से, हम्म, ठीक है ना। तो स्टार्ट विथ ए से शुरू हो रही है, ए से तो है ही नहीं कोई, अगर होगा तो, तो उस पर्टिकुलर डेटा को मुझे यहाँ पे प्रिंट करके दिखा दो भाई, है ना। टी वन ले लेते हैं क्या, टी वन, ठीक है, क्योंकि टी ऑलरेडी है इस लाइन में, ठीक है। तो बस, तो ये हमें उस डेटा को दिखा देगा। अब मैं, मैं इसको थोड़ा सा अलग भी डेटा ले सकता था, वो मेरी इच्छा है, मेरी मर्जी है। Start with A, capital A होगा तो फिर तो एक, एक, एक डेटा आ भी जाएगा, कैपिटल ए नहीं है। यहाँ पे देखिए आपने क्या कर दिया, यहाँ पे आपने इसको रन कर दिया दोबारा, ठीक है। देखिए अल्फा आ गया भाई, अल्फा। अब, अब देखो ये बात याद आ रही है कि ये, आ, हर एक केस में अल्फा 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 इसलिए दे रहा है क्योंकि आपने इस डेटा को एट टाइम इटरेट करा है, राइट। एट टाइम इटरेट किया है तो वो आपको तो दिखाएगा ही दिखाएगा भाई, ठीक है ना। आपने उस डेटा को फर्दर निकाला है, पूरी लिस्ट आप प्रिंट करा रहे हो। अब आपको क्या करना है, पूरी लिस्ट नहीं करानी है, ओके। तो स्टार्ट विथ अगर ऐसा हो रहा है तो आप क्या करो, बाद में कलेक्टर डॉट कलेक्ट ना करके डॉट लगाओ, तो टू लिस्ट मैच काउंट निकाल दो, बस काउंट ही निकाल लो कि भैया स्टार्ट विथ ए वाले कितने सिटीज हैं, कितने सिटीज हैं। स्टार्ट विथ ए से हमारे एम्प्लॉयज की लिस्ट में या अल्फा, पूरा अल्फा लिख दो या जो भी है लिख दो, ठीक है। तो यहाँ पे उसकी टोटल काउंट पता चल जाएगी। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि भाई वैसे तो कुछ ज़्यादा है ही नहीं, वन ही है, तो आपको वन काउंट रिटर्न करके दे देगा, वन मैचिंग उसको मिला है। आ अच्छा एट एलिमेंट है ना इसमें, अल्फा अल्फा अल्फा। वही मैं आपसे कह रहा था कि इसमें इसमें कहानी क्या हो गई, कहानी ये हो गई कि आप जो है एक ऐसा काम करना चाहिए था मुझे, मतलब कर सकते हो आप भी कर सकते हो, आप अपना खुद ट्राई कर लीजिएगा। आप क्या करिए ना, आप एक एड्रेस लिस्ट बनाइए, समझ रहे हो, ऐसे जैसे मान लीजिए address list is equals to new और यहाँ पे लिख दीजिए एरे लिस्ट, ठीक है, ऐसे बना लीजिए। और बनाने के बाद इस एड्रेस लिस्ट के ऊपर कुछ डेटा ऐड कर लीजिए। लेट से इसमें ऐड कर दिया दो कंट्री या तीन कंट्री, दो, दो सिटी या तीन सिटी, ऐसे आप दो सिटी या तीन सिटी आप यहाँ पे ऐड कर दीजिए, ठीक है। फिर एक लिस्ट बनाइए ऐसे, ठीक है, उसमें आप दो सिटी और ऐड कर दीजिए, इसका नाम लिस्ट वन रख दीजिए, ये लिस्ट वन बना दीजिए, ठीक है, लिस्ट वन Object क्रिएट करिए, ये लिस्ट वन हो गया। तो लिस्ट अलग रखिए, लिस्ट वन अलग रखिए, हम्म। और ये जो लिस्ट है वो यहाँ पे पास कर दीजिए, ये जो लिस्ट वन है ये पास कर दीजिए, क्योंकि, क्योंकि देखो हर एम्प्लॉय का एक ही थोड़ी ना एड्रेस होगा यार, वो गलत मैंने वो जो बनाया है ये वाला कहानी ये थोड़ा सा अलग हो गया है। तो और उस केस में यहाँ पे कोई ग्लोबल वगैरह बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप बस यहाँ पे लिस्ट ऑफ स्ट्रिंग्स रखिए और ऐसे कर सकते हो। वो तो मैं सिंप्लिसिटी के लिए सोचा कि काम मेरा आसान हो जाएगा, बट उससे आउटपुट थोड़ा मज़ेदार नहीं आ रहा है, ठीक है। ऐसे आप कर लीजिए भाई। अब उसके बाद आप इस तरह से आप आठों के लिए आठ अलग-अलग बना सकते हो या, या दो दो बना सकते हो कॉम्बिनेशन, ये आपकी इच्छा है, ऐसे बना सकते हो कॉम्बिनेशन। और फिर आप यहाँ पे हो सकता हो कि एक एम्प्लॉय दो दो सिटी से बिलोंग कर रहा हो, है ना, और ये जैसे नोएडा से भी बिलोंग कर रहा है और ग्रेटर नोएडा से, तो इस टाइम पे कहाँ पे है, नोएडा में है, ग्रेटर नोएडा में है, ये जीकेपी से भी बिलोंग कर रहा है, बस्ती से भी बिलोंग कर रहा है, तो इस टाइम पे कहाँ है भाई, इसको ताकि बुलाया जाए ऑफिस में, है। तो इस तरह से इस तरह का कुछ मैपिंग की ज़रूरत हो सकती है, ठीक है। तो ऐसे ही मान लीजिए कि मैंने लखनऊ ले लिया ये, ठीक है, मैंने भी कर दिया, मैंने ही कर दिया भाई आपका सारा काम। तो ऐसे ही आप और भी ऑब्जेक्ट्स ले सकते हो, आपकी इच्छा है। तो इस केस में मुझे करना क्या है, देखो करना ये है, पहले तो यहाँ पे थ्री कर दीजिए, इसे कॉपी करिए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, यहाँ पे भी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। अब आप यहाँ पे एड्रेस लाइन वन, ये एड्रेस यहाँ पे रहने दीजिए, यहाँ पे दो में वही रहने दीजिए, ठीक है, और यहाँ पे दे दीजिए दोनों को वन, तो इन दोनों का एड्रेस अलग हो जाएगा। इन दोनों को दे दीजिए एड्रेस थ्री, तो इनका अलग हो जाएगा, और इनका भी वही रहने दीजिए। तो इस बार थोड़ा अलग डेटा हो गया, तो आपको थोड़ा सा अलग आउटपुट आपको नजर आएगा, ठीक है, आपको अलग आउटपुट नजर आएगा, है ना। अच्छा, आउटपुट देखो यहाँ पे, वो इस आउटपुट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे तो अलग कहानी हो गई ना, यहाँ पे अलग कहानी हो गई। अब आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे इस दोनों का एड्रेस जो था, नोएडा, नोएडा है ना, नोएडा ग्रेटर नोएडा, फिर ग्रेटर नोएडा बस्ती, जेकेपी, जो भी जिस तरह से हमने पूरा एरे दिया था वो एरे प्रोसेस्ड हो गया, है ना। ओके, तो कहने का मतलब ये है, अच्छा अब क्वेश्चन ये आ रहा है कि यहाँ पे ज़ीरो क्यों आ रहा है, क्योंकि मेरे पास वो डेटा होगा नहीं ना, मैचिंग नहीं होगी जो मैंने स्टार्ट विथ एंड विथ जो भी लगाया है। तो इस तरह से आप लगा सकते हो, इस तरह से कर सकते हो और अपनी कंडीशन को फिट करा सकते हो। देखो सिंपल सा मतलब है, आपको मतलब क्लियर होना चाहिए। मतलब ये है कि जब आप Stream लगाते हो तो Stream लगाने के बाद आप map लगाते हो और map से आपको एक कॉलम map हो जाता है, आपको एक डेटा मिल जाता है, एक रो मिल जाता है, वो कॉलम बोलिए इसको, एक कॉलम को आप कहीं ना कहीं map करा रहे हो और कॉलम वाइज इस तरह से मैपिंग हो रही है, डेटा हमारा आ गया। लेकिन जब आप flatMap चलाते हो तो कब चलाओगे, जब आपको ये ध्यान में रहे कि यार ये जो डेटा मैं चला रहा हूँ इसमें तो फर्दर डेटा है, यानी कि ये जो लिस्ट मैं निकाल रहा हूँ इस लिस्ट में फर्दर लिस्ट है या एरे में फर्दर एरे है, ठीक है ना, एरे के अंदर क्या है, फर्दर एरे है। तो उस केस में आप क्या लगा दीजिए, उस केस में आप map न लगा के flatMap चला दीजिए, बस इतनी छोटी सी बात है। और flatMap जब लगा दोगे तो फिर क्या होगा भाई, flatMap लगा दोगे ना तो जो आपका डेटा आएगा उस डेटा से आप फर्दर Stream निकालोगे। यही इतनी बात है, ये मेन पॉइंट है। उस डेटा से फर्दर आप Stream निकालोगे और उस Stream के ऊपर से आप आपके फर्दर जो भी ऑपरेशन है ना वो आप करते चले जाइए। फिल्टर लगाइए, रिड्यूस लगाइए, map लगाइए, जो मर्जी वो कर लीजिए। तो this is the flat map will work in case of array of arrays. देखिए तो क्या returns stream containing result of replacing each element with this this this, ऐसे करके लिखा रहा है, ठीक है। तो एरे ऑफ एरेज का मतलब क्या होता है, एक एरे जिसमें बहुत सारे एरे हों। जैसे मैं एक, एक एरे सिंपल सा एरे का एक एग्जांपल लेके आपको समझाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि मैं एक स्ट्रिंग टाइप का एरे बना लेता हूँ, ठीक है। वैसे तो आप किसी भी टाइप का एरे बना लीजिए, है ना। मैंने एक स्ट्रिंग एरे बनाया, मैंने स्ट्रिंग टाइप का यहाँ पे आ, क्या ले लेता हूँ मैं, एक स्ट्रिंग, चलो स्ट्रिंग डबल डायमेंशनल एरे बना दूँ। लिखिए एक डबल डायमेंशनल एरे मैंने क्रिएट कर दिया। वैसे तो कैसे भी क्रिएट कर सकते हैं, मैंने न्यू ऑपरेटर के थ्रू ऐसे Object बना सकते हैं, बिना न्यू से भी बन सकता है। String S is equals to new string, आपने ऐसे क्रिएट कर दिया, ठीक है। और यहाँ न्यू स्ट्रिंग में एरे बना रहे हो ना, तो एरे का साइन लगा दिया और यहाँ पे आपने डबल डायमेंशन एरे ले लिया, जिसमें आप कुछ स्ट्रिंग स्टोर कर लीजिए। जैसे आप एक करली ब्रैकेट के अंदर फर्दर करली ब्रैकेट लीजिए और यहाँ पे डेटा दे दीजिए। जैसे आप ए ले लीजिए, बी ले लीजिए, है ना, कुछ भी ले लीजिए, ठीक है। और ये हो गया। तो फिर यहाँ से आप ऐसे कॉमा लगा के आप फिर से करली ब्रैकेट में यहाँ पे सी ले लीजिए, है ना, सी हो गया मान लीजिए, इसके अंदर डी हो गया, ऐसे मान लीजिए डेटा आपने बना दिया। फिर यहाँ कॉमा लगाइए, फिर करली ब्रैकेट लगाइए, ओहो सॉरी, यहाँ पे ई ले लिया और कॉमा एफ ले लिया, सॉरी सॉरी सॉरी, ऐसे हमने एफ ले लिया। तो ये हमारा एक डबल डायमेंशनल एरे बन गया, ठीक है, ओके। अब इस डबल डायमेंशनल एरे का जो नाम है, लेट से मैं इसका नाम दे देता हूँ ए आर आर, ठीक है। अब ए आर आर जो एरे हमारा बना है, इस पे भी हमें Stream चलाना है मान लीजिए, ठीक है। तो हम क्या कर सकते हैं, देखिए एक ब्लैंक Stream से भी ऐसे काम कर सकते हैं, जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था। आप सीधे Stream डॉट ऑफ method चला दीजिए, Stream के अंदर ऑफ होता है ना शायद, Stream डॉट ऑफ, इसमें आप ए आर आर जो है अपना पास कर दोगे और जैसे ए आर आर पास करोगे तो उस ए आर आर को पास करने से हमें क्या मिल जाएगी, एक Stream मिल जाएगी, ठीक है। मिल गई Stream, Stream ऑफ डेटा मिल गया, ठीक है भाई, ओके। नहीं नहीं नहीं, अभी पहले इसको रहने दीजिए, होल्ड मत करिए। तो ऐसे समझिए कि स्ट्रीम ऑफ डेटा मिल जाएगा, लेकिन यार आप क्या देख पा रहे हो, उस डेटा के अंदर फर्दर डेटा है ना, उस डेटा के अंदर फर्दर डेटा है, तो आप क्या लगाओगे यहाँ पे, मैप लगाओगे क्या? हाँ, स्ट्रीम आ गई, फिल्टरिंग करनी है क्या, तो फिल्टरिंग करनी करो, बट पहले flatMap से उस डेटा को निकालो ना भाई। तो आप पहले flatMap लगाइए, ठीक है, flatMap लगाया, flatMap के अंदर आप क्या पास कर सकते हो, देखो अब यहाँ पे एक और आपको मज़ेदार चीज़ बताता हूँ। मैं कोई डेटा गेट करूँगा, हम्म, चाहे मैं अब इसमें क्या कर सकता हूँ, ऐसे करके टी डॉट यू नो एक एक करके एलिमेंट निकालूंगा, हम्म, ऐसा कर सकता हूँ मैं। यहाँ पे लिखूंगा टी डॉट है ना इक्वल्स करके एलिमेंट गेट करूँ, फाइंड करूँ, ये करूँ वो करूँ, फिर स्ट्रीम निकालूँ। तो स्ट्रीम मतलब उसके ऊपर डॉट स्ट्रीम लिखना पड़ेगा, ऐसा है ना? नहीं, आप क्या कर सकते हो, flatMap के अंदर सीधे ही आप स्ट्रीम पास कर सकते हो। ये देखो स्ट्रीम लगाओ ऐसे S T R E A M और ऐसे ऐसे लगाओ, है ना, इसको क्या बोलेंगे, method रेफरेंसिंग, और आप ऑफ पास कर दीजिए। स्ट्रीम का जो स्टैटिक method है flatMap के अंदर सीधे पास कर दिया, तो इस डेटा का स्ट्रीम का फर्दर स्ट्रीम हमें निकाल के दे देगा वो, है ना मजेदार चीज। अब आपको अगर इस तरह से काम कर दोगे भाई, तो उसके बाद आपको क्या करना है बताओ, क्या आपको फिल्टर लगाना है? लगा लो भाई, फिल्टर लगा लो। क्या करना है, एफ आई एल ना, फिल्टर क्या करना है। अब मैं ये चाह रहा हूं कि इसमें से जो डेटा आ रहा है, है ना, ऐसा कभी आपसे बोला जा सकता है इंटरव्यू में कि भाई आपके पास एक डबल डायमेंशनल एरे है या एरे ऑफ एरेज है, इसको एरे ऑफ एरेज बोलते हैं, है ना, क्योंकि मेमोरी के अंदर ये होगा जीरो जीरो, ये जीरो वन, फिर one zero one one, one two zero two one, इस तरह से होगा, राइट। और वो एक सिंगल डायरेक्शन में होगा। हम बोलते हैं रो और कॉलम, तो रो कॉलम थोड़ी ना कंप्यूटर के अंदर होता है, वो तो हमारे you know array of arrays ही तो होता है, राइट। ओके, अब आपसे कह दिया जाए कि भैया इसमें से कौन सा ऐसा करेक्टर है जो स्टार्ट हो रहा है ए से या स्टार्ट हो रहा है बी से, आप चेक करो, मैच कराओ, चेक कराओ, ऐसे करके कुछ कंडीशन फिल्टरिंग विल्टरिंग लगाओ। तो हमने क्या लिख दिया, टी टी और टी के अंदर ये लिख दिया कि क्या ये जो डेटा आ रहा है नॉट इक्वल टू लगा सकते हैं क्या, not equal to not not तो नॉट यूज कर पाएंगे। अच्छा, नॉट के साथ मैं ऐसे डबल कोट में ए लिख देता हूँ क्योंकि मैंने ए लिखा हुआ है, और डॉट इक्वल्स ऐसे लिख दूँ तो ठीक है, और उसके अंदर यहाँ पे पास कर दिया टी। हाँ तो ठीक है, ले तो लिया, हम्म, परफेक्ट है भाई। और उसके बाद हमने क्या कर दिया, डॉट कलेक्ट कर दिया और यहाँ पे लगा दिया कलेक्टर डॉट कलेक्ट्स, ठीक है।
Collectors dot to list, to list हमने निकाल दिया, ठीक है। तो भाई हमारे पास देखो हमने flatMap चला के पूरा फिल्टर भी कर लिया डेटा को, ठीक है। तो हमने ये देखा कि भैया क्या हमारे पास जो सारी Stream आ रही है उसमें ये ए ही है, अगर ए है, ये स्ट्रिंग जो है इक्वल टू ए है, तो उस डेटा को हमें दिखा दो भाई। जितने भी ए बी सी डी हैं, एक्स वाई ए वाले ही डेटा हमें दिखा दो। तो मैंने यहाँ पे कलेक्ट टू को प्रिंट कर लिया। आपने कहा कि नहीं मुझे ऐसा नहीं करना है, मुझे फिल्टर नहीं लगाना है, तो आप flatMap से सारा डेटा निकाल लो भाई, ठीक है ना। तो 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 अच्छा नॉट ए मैंने किया था, सॉरी मैंने ध्यान नहीं दिया यार, नॉट लगाया हुआ मैं, ठीक है ना। नॉट ए से बी आ गया, डी आ गया, ई आ गया, एफ आ गया भाई, समझ रहे हो, सारा ही डेटा आ गया। अगर मैं यहाँ पे इसको हटा देता हूँ थोड़ी देर के लिए, फिल्टरिंग का काम नहीं करता हूँ, तो क्या डेटा आ जाएगा भाई? तो हमारे पास A B C D F सब आ गया, राइट। तो ये तो मैंने नॉट इक्वल्स टू करके यहाँ पे लगा दिया कंडीशन, तो ये भी आप लगा सकते हो। बुलियन मुझे लाना था तो मैंने सोचा कि इक्वल टू या नॉट इक्वल टू आप कर सकते हो, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया कब आप flatMap यूज करोगे, जब आपके पास कोई ऐसे एरे ऑफ एरेज होगा, ठीक है। और आपने एक एम्प्लॉय Object पे भी करके देख लिया, प्रैक्टिस कर लिया, इसे प्रैक्टिस करिए, है ना। और अगर आपका कोई क्वेश्चन है भाई तो ज़रूर पूछिए, ठीक है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये बहुत सिंपल सी चीज़ है। अगर आपसे इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा गया कि भाई बताओ map और flatMap पे क्या अंतर है, तो बस आप एक सिंपल वर्ड में ऐसे बोल दीजिए कि देखिए आपके पास सर एक्चुअली क्या होता है कि एक Stream होती है सर, आप Stream किसी लिस्ट या किसी एरे पे निकालते हो और उस Stream के ऊपर से आप उसमें map ऑपरेशन या जो भी मर्जी वो हम नॉर्मली कर लेते हैं। लेकिन सर क्या होगा जब उस लिस्ट के अंदर से मान लीजिए कि मेरी Stream जो निकली है किसी एरे से, उस Stream के अंदर फर्दर Stream हो, यानी नहीं ऐसे मत बोलो कि जो हमारा डेटा है उस डेटा के अंदर further you know array data हो, एरे ऑफ एरेज हो, ठीक है। एग्जांपल दे दो, सिनेरियो दे दो कि जैसे सर मान लीजिए कि मेरे पास ID, name, age, salary, address है। अब एड्रेस तो सर कई, मान लीजिए एक एम्प्लॉय के बहुत सारे हैं, ठीक है ना, करंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस वगैरह वगैरह। तो मुझे क्या करना है, उसके लिए मैंने एक, एक, एक लिस्ट बना दिया इसमें। अब मुझे सर उसको मैपिंग करनी है, तो मैं उसको कैसे मैपिंग करके लाऊंगा, तो उसके लिए मैं flatMap यूज करूंगा, क्योंकि flatMap में जब हम डेटा को फेच करते हैं तो उसके ऊपर से फर्दर डॉट Stream लगा के हम डेटा निकाल लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे Stream का ऑफ ही method उठा के पास कर दिया, method रेफरेंसिंग कर दिया, है ना। flatMap में आप ये भी लिख सकते थे, जैसे ऐसे लिख सकते थे, लेकिन आपको लग रहा है कि इसके अंदर से देखो ये Stream निकला फ्लैट, नॉर्मली किसी, किसी लिस्ट के ऊपर से आपने Stream निकाला, उस Stream के ऊपर से जो flatMap चलाया तो फिर से फिर Stream चला दिया। अब आप उसके अकॉर्डिंगली फ्लैट map करो, फिल्टर लगाओ, जो आपको ऑपरेशन करना है वो कर लीजिए। अगर आपको फिर भी नहीं कोई डाउट है भाई तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। इसी को सिंपल भाषा में बोल दीजिए complex data structure, array of array kind of data structure. अगर नॉर्मल डेटा स्ट्रक्चर हमारे पास है, बहुत सिंपल वर्ड में, अगर नॉर्मल डेटा है हमारे पास, नॉर्मल डेटा या सिंपल एरे है या सिंपल एक लिस्ट है, लेकिन लिस्ट ऑफ तो, तो लिस्ट है तो उसको map से कर लो, फिल्टर से कर लो, लेकिन लिस्ट ऑफ लिस्ट अगर है, एरे ऑफ एरेज है, दैट इज कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर, उसके लिए flatMap. ठीक है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।